हेलो बच्चों, सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं आज की इस क्लास में। आज की क्लास रहने वाली है PblockElements पर, तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले इस विषय पर चर्चा करते हैं कि आखिर पी ब्लॉक किसे कहते हैं और PblockElements किसको कहा जाता है। सबसे पहली बात, पी ब्लॉक को हिंदी भाषा में पी उपकोष कहा जाता है। परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में कई प्रकार के उपकोष पाए जाते हैं, जैसे एस उपकोष, पी उपकोष, डी उपकोष और एफ उपकोष। इसी प्रकार प्रत्येक उपकोष में अलग-अलग प्रकार की के कक्षक पाए जाते हैं और इन्हीं कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। जब किसी भी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो उस तत्व का अंतिम इलेक्ट्रॉन जिस उपकोष के कक्षक में भरा जाता है वह तत्व उसी उपकोष का कहलाता है। यानी कि जिस तत्व का भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं उसका जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है जिस उपकोष में भरा जाता है वह उसी ब्लॉक का तत्व कहलाता है, वह उसी तत्व उपकोष का तत्व कहलाता है। जैसे यदि किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते समय उसका अंतिम इलेक्ट्रॉन एस उपकोष में भरा जाता है तो वह तत्व एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहलाएगा, और यदि भरा जाने वाला अंतिम इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में भरा जाता है तो वह पी ब्लॉक एलिमेंट कहलाता है। उसी प्रकार से डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट्स भी होते हैं। अब बात करते हैं पी ब्लॉक का आवर्त सारणी में विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। तो आवर्त सारणी में पी ब्लॉक का विस्तार वर्ग संख्या तेरह से लेकर वर्ग संख्या अठारह तक के तत्वों इसमें शामिल किए गए हैं। क्या वर्ग संख्या तेरह से लेकर अठारह तक के सभी तत्व PblockElements हैं? बिल्कुल नहीं। इनमें से हीलियम तत्व है जो वर्ग संख्या अठारह का जो प्रथम तत्व है PblockElements नहीं है, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, वन एस टू होता है, जिससे हमें क्लियरली पता चल रहा है कि एस उपकोष के अंदर अंतिम इलेक्ट्रॉन भरा गया है, किसका, हीलियम का। इसलिए हीलियम को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर हमें एस ब्लॉक का तत्व मानते हैं, जबकि अन्य गुणधर्मों के आधार पर हम इसे वर्ग संख्या अट्ठारह के अंदर रखेंगे। अब नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे कि PblockElements का जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो क्या होता है, तो वो है N S two N P one से सिक्स। यहाँ पे एन की वैल्यू दो से छः तक होती है।
एक और खास बात यहाँ पर कि पी ब्लॉक में धातु, अधातु और उपधातु, धातु, अधातु और उपधातु तीनों प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। साथ ही ठोस, द्रव, गैस ये भी पाए जाते हैं। पी ब्लॉक में एकमात्र द्रव अवस्था में पाई जाती है, वहां से एक क्वेश्चन बनता है, वो है ब्रोमीन। तो इसलिए यहां से एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है वो कौन सा है कि द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन है, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है। तो उसका सही आंसर क्या होगा? ब्रोमीन आंसर होगा कि एकमात्र ब्रोमीन है जो द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। यहां पे देखिए ध्यान से, ये PblockElements हैं सारे के सारे सिवाय हीलियम के। अब हीलियम को छोड़ के बाकी सारे के सारे क्या है, PblockElements हैं। ये नीचे वाली जो आवर्त है इनके बारे में अभी रिसर्च जारी है, जबकि ऊपर वाले जो डार्क कलर में दिखाई दे रहे हैं ये इन पे रिसर्च हो चुकी है और इनके यौगिक और अन्य प्रकार के गुणधर्म ज्ञात किए जा चुके हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले ये है वर्ग संख्या तेरह, बोरोन वाला है वर्ग संख्या तेरह, इसको Boron family भी कहा जाता है, इसको Carbon family कहा जाता है, इसको Nitrogen family कहा जाता है, ये Oxygen family है और ये हेलोजन है, और इनको उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस या नोबल गैस वर्ग भी कहा जाता है। अब इनमें से जो उत्कृष्ट या अक्रिय गैस वर्ग है इनके बहुत ही कम संख्या में हमें यौगिक देखने को मिलते हैं, बहुत रेयर केस में। बाकी जो फ्लोरीन वाला है, ऑक्सीजन वाला है, ये वर्ग ये आसानी से एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके लवणों का निर्माण करते हैं। तो वर्ग संख्या सत्तर, सत्रह या बोले हेलोजन वर्ग लवणों के निर्माण के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ग है। ऑक्सीजन वाला है, ये आसानी से ऑक्साइड्स का निर्माण करते हैं या अन्य प्रकार के Oxygen family है, इनको एक सामान्य रूप से हम चालकोजन भी कहते हैं। चालकोजन इसलिए कहते हैं क्योंकि इस फैमिली के जो तत्व हैं, एलिमेंट्स हैं, उनसे ज़्यादातर अयस्कों का निर्माण होता है। और इसी प्रकार से ये Nitrogen family है, इसको सामान्य भाषा में निकोजन भी कहा जाता है क्योंकि इससे धुएं वाली गैसें या जो उर्वरक के निर्माण करते हैं उनमें काम में आने वाली ये एलिमेंट्स हैं। तो इस प्रकार से हम पी ब्लॉक में boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family और हेलोजन वर्ग और उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस या नोबल गैस जिसको एरोजन भी कहा जाता है, ये शामिल हैं। इनमें से बात करें, यहाँ पे Boron family का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S two N P one. Carbon family का N S two N P two, nitrogen family का N S two N P three, oxygen family का N S two N P four, halogen वर्ग का N S two N P five और उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस का N S two N P six. यहाँ पर अगर बात करें हम बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो बोरोन वाले में है, यहाँ पे देखो थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेवन्थ है, एट्थ है, इस प्रकार से लिखा गया है। यह मेंडलीफ की आवर्त सारणी के अनुसार इन वर्गों को नाम दिया गया था, जो हमें थ्री से बताता है कि Boron family में जो बाह्यतम कोश या संयोजी कोश है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तीन। उसी प्रकार से Carbon family में बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, चार। Nitrogen family में पाँच, ऑक्सीजन में छः, हेलोजन वर्ग में सात और अक्रिय गैस या उत्कृष्ट गैस वाले वर्ग में आठ। इस प्रकार से इनमें बाह्यतम कोश या इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। यहाँ पे कार्बन की संयोजकता बोले तो प्लस चार या माइनस चार इस प्रकार से बताई जाती है। हेलोजन की यहाँ पर माइनस एक है, यहाँ पे इनकी जीरो हो जाती है। ऑक्सीजन वाले की माइनस टू है, Nitrogen family की माइनस थ्री है, यहाँ पर कार्बन वाले की प्लस चार या माइनस चार है और यहाँ पे बोरोन की कितनी है, प्लस तीन है। इस प्रकार से इनकी संयोजकताएं भी ज्ञात की जाती है। पी ब्लॉक के बारे में और बहुत सारी बातें हैं जिन पर हम एक अलग से क्लास बनाएंगे, जो एक चैप्टर भी अलग से इलेवंथ क्लास में पी ब्लॉक, तो वहाँ पढ़ेंगे। बाकी आज की क्लास के लिए इतना ही काफ़ी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।